इस्राइल और हिजबुल्ला के दीज सीभायोंती किसी भी वक्त शुरू है सकता है क्योंकि 25 अगस 2024 की तर्ड़के पहरे तो इस्राइल ने एक बार में अपने 100 लड़ा को जेट से लेबनान के भीते कई हवाई हमले किये इन हमलों को लेकर IDF ने दावा किया कि उसने दक्षनी लेबनान में हिजबुल्ला के हजारों लॉंचर्स को तबहा कर दिया और इसके बाद हिजबुल्ला ने भी जवाबी हमले में इस्राइल के उपर ताबर्टूर तरीके से करीब 320 रॉकेट्स दागने का दावा किया है हिजबुल्ला का कहना है कि उसने ये हमला 30 चुलाई 2024 को IDF एयर स्ट्राइक में मारे गए हिजबुल्ला कमांडर फाउट शुकर की मौत का बदला लेने के लिए किया लेकिन अब हिजबुल्ला को हमास का साथ मिल गया है दरसल हमास ने हिजबुल्ला के हमले की प्रशन सा की है और कहा है कि ये हमला ताकतवर और केंद्रित जवाब था हमास ने हिजबुल्ला का समर्थन करते हुए एक बयान जारी किया है जिसमें उसने कहा है कि हम इस बात पर जोर देते हैं कि ये मजबूत और किंद्रित प्रतिक्विया जिसने इसराइल के अंदर गेहरी चूट की है ये हमला उसके चहरे पर एक तमाचा है लेकिन मौजूदा हमलों की वज़ह से हिजबुल्ला और इसराइल के बीच भयंकर युद्ध चिरने की संभावना मजबूत होती जा रही है जिसके वज़ह से अब मिडल इस्ट में धदक रहाज वाला मुखी कभी भी फट सकता है लेकिन इन हालातों के बीच मिस्टर में गाजा में युद्ध विराम को लेकर एक बहुत बड़ी मीटिंग चल रही है जिसमें अमेरिका भी लगा हुआ है इस बाचीत के बीच इसराइल ने हिजबुल्ला पर ये कहते हुए हमला कर दिया कि वो तेल अवीव पर एक बहुत बड़े हमले की तयारी में लगा हुआ था और इस हमले के बाच से ऐसा डर है कि कहीं गाजा युद्ध विराम की बाच्चीत पटरी से न उतर जाए दरसल अपने हमले को लेकर इसराइल का कहना है कि हिजबुल्ला इसराइल पर बड़े पैमाने पर रॉकेट कज़त था और मिसाइल फायर करने की तयारी में था हलंके इस्राइल के हमले के बाद हिजबुला ने भी इस्राइल के उपर 300 से ज्यादा रॉकेट मिसाइल और ड्रोन फायर करने का दावा किया है हलंके भोर होते होते दोनों पक्षों ने ये दावा जरूर किया कि उनके हमले सर्फ मिलिटरी जॉफियों पर किये गए थे लेकिन लेबनान में आईडियाफ के हमले से तीन लोगों की जान चली गई जबके इस्राइल में किसी के हताहत होने की कोई ख़बर नहीं है हलंके इस्राइल पियर बिंजामे नेतन्याहू ने कैबिनेट को संबोधित करते हुए ये जरूर कहा है कि आईडियाफ ने हजारों रॉकेट्स को ध्वस्त कर दिया है जिन्हें उत्री इस्राइल पर दागा जाना था अलंके इस्बुला प्रमुख हसन नसरुला ने अपने बयाल में नेतन्याहू के जावे की चुक्ता दिया इस्बुला का कहना है कि इजराइली सरकार अपने ज़स्ता को पीवगेख बना रहे है इस्बुला के लंडों पर नेतन्याहू और आईडियेव जूट पर जूट पर जूट पर लिए। कि खिल्ट पर जुट पर जूट परूंट जूट पर जलाइब। झाल सके के समय काईए। कि खिल्ट।… कि अजिल्ट सबस्क्ट हो भाल में विल्माज ड़का,